तो हेलो दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। जी हाँ दोस्तों, आज के इस वीडियो में बात करने वाले दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले वैसे छात्र छात्रा हैं जो है जो बिहार बोर्ड से स्टडी करते हैं, पढ़ाई करते हैं, जो है ना क्लास 9th में पढ़ते हैं या टेंथ में पढ़ते हैं या अलेवेंथ में पढ़ते हैं या ट्वेल्थ में पढ़ते हैं, उन सभी छात्र छात्राओं के लिए एक बहुत बड़ा अपडेट बिहार बोर्ड की तरफ से जारी किया है।
तो सो
उसके बाद जो है ना ये भी बताऊँगा कि जो है ना सेकेंड टर्म एग्जाम कब से होगा, समझे, इसका routine क्या होगा, टाइम टेबल कब होगा, इसका प्रश्न पत्र कब आएगा और प्रश्न पत्र कहाँ से मिलेगा और हमको है ना आपको है ना प्रश्न पत्र ओरिजिनल प्रश्न पत्र कैसे प्राप्त कर सकते हैं, सभी का सभी बताऊंगा। और काफ़ी छात्र ऐसे हैं जिनका है ना कमेंट के माध्यम से ये कमेंट आ रहा है। चलिए इस कमेंट को है ना मैं सबसे पहले दिखाता हूँ, उसके बाद जो है ना ये सारा का सारा कमेंट सॉल्व करूँगा। सबसे पहले आप जान लीजिए कि है ना इस वीडियो का आप शुरू से अंत तक देखिए ताकि आपको है ना हर एक टॉपिक जो है ना कमेंट आपको समझ में आ जाए। सबसे पहले यहाँ पर बताया जा रहा है कि ये क्वेश्चन सेकेंड टर्म एग्जाम का ओरिजिनल क्वेश्चन है क्या, जो अभी मैं अपलोड कर रहा हूँ मॉडल पेपर, ये बिहार बोर्ड के द्वारा मॉडल पेपर जो जारी करके बताया जा रहा है कि सेकेंड टर्म एग्जाम में इसी में से प्रश्न हंड्रेड परसेंट आएगा, जो कि आपको तैयारी करना हंड्रेड परसेंट लाजमी बनता है, समझे। तो इसको आपको हंड्रेड परसेंट तैयारी करना है, क्योंकि मैं आपको ना हर एक मॉडल पेपर जो है ना अपलोड करके दिखा रहा हूँ, समझिए, और आपको याद करते जाना है शुरू से ताकि आपको ना एग्जाम में कोई प्रॉब्लम ना हो सके। अगला प्रश्न आ रहा है, सर कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा तो दो हज़ार तेईस में, दो हज़ार तेईस की जो बोर्ड एग्जाम होगा उनमें कितना प्रश्न पूछा जाएगा, चाहे वो 9th के छात्र हो या टेंथ के छात्र हो या इलेवेंथ के छात्र हो या ट्वेल्थ के छात्र हो, सभी के लिए बता रहा हूँ, ठीक है। अगला प्रश्न प्राप्त हो रहा है कमेंट के माध्यम से कि सर क्लास 10th का जो है ना सेकेंड टर्म में एग्जाम होने वाला है वो 20 सितंबर से एग्जाम होगा, ये प्रश्न। अगला प्रश्न कर रहा है यहाँ देखिए, सर मेरे एग्जाम 16 से, काफ़ी सारा है ना छात्र ऐसे है जो है ना कमेंट किए, यहाँ पर बताया जा रहा है। यहाँ देखिए ये कमेंट के माध्यम से प्राप्त हो रहा है कि सबसे पहले कौन सा विषय का टेस्ट होगा, जो है ना एग्जाम होने वाला है सेकेंड टर्म में एग्जाम जो 9th and 10th and 12th का भी होने वाला है, समझे, उनका ये कमेंट आ रहा है, समझे। यहाँ पर बोल रहा है, अगला कमेंट आ रहा है कि सर जी जो आप ऑल क्वेश्चन जो एग्जाम में देते हैं, जो एग्जाम से पहले उन सभी सभी का जो ना आपका क्वेश्चन पूरा का पूरा टकराया जाता है और मैं आपका पुराना फैन हूँ, समझे। काफ़ी छात्र है ना ऐसे हैं जो मेरे यूट्यूब चैनल से पढ़कर काफ़ी अच्छा अंक उठाए हैं और उठा रहे हैं। यहाँ पर बताया जा रहा है कि क्लास 9th का जो ना सेकेंड टर्म में एग्जाम का जो ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव प्रश्न है वो कब अपलोड हो गया, प्लीज़ आंसर दीजिए, ठीक है, ये बताया जा रहा है। यहाँ पर अगला प्रश्न आ रहा है कि एग्जाम कब होगा ब्रो, समझे, यहाँ पर बताया जा रहा है, यहाँ पर बता रहा है सर इस बार एक question paper अपलोड नहीं कीजिएगा, सारा का सारा मैं प्रश्न जो है ना आपको इस वीडियो में बता रहा हूँ। सर इसका सर इसका ऐसा ही एग्जाम आएगा, समझे। और यहाँ पर बता रहा है सर जी पहले यही क्वेश्चन का एग्जाम होगा, रिप्लाई दीजिए, समझे। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा और यहाँ पर आ रहा है, समझे, यहाँ पर देख सकते हैं।
कब एग्जाम होगा। तो चलिए हम सभी का सभी है ना जानकारी इस वीडियो में हम समझते हैं एक एक करके, और क्या है समझिए, कब routine जारी किया जाएगा, कब क्या है routine, सारा का सारा बता दूंगा। प्रश्न पत्र कब अपलोड होगा वो सारा का सारा मैं बता दूंगा, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पर प्रश्न पत्र आ रहा था, प्रश्न आ रहा था बच्चों के माध्यम से कमेंट बॉक्स में कि सर प्रश्न पत्र अपलोड कब कीजिएगा। तो देखिए ऐसे मैं बता दूं कि जो है ना देखिए आपको जो एग्ज़ाम जो होने वाला है वो कब से होने वाला है, 20 सितंबर से होना है। कहीं भी एग्ज़ाम अब 16 सितंबर से या 7 सितंबर से नहीं होने वाला है, क्योंकि है ना काफ़ी छात्र ऐसे हैं जो क्वेश्चन लेने के लिए पहले ही जो है ना कमेंट कर देते हैं कि सर मेरा एग्ज़ाम 16 तारीख से, मेरा एग्ज़ाम 20 तारीख से, मेरा एग्ज़ाम इतना तारीख से। तो देखिए वैसे छात्र जो है ना आप घबराइए नहीं, समझे आपका एग्ज़ाम जो है ना 20 तारीख के बाद से ही होगा। 20 तारीख को आपको एग्ज़ाम है। और प्रश्न पत्र की बात करें तो प्रश्न पत्र जो है ना वो 16 से लेकर 16 से लेकर और 18 के बीच में प्रश्न पत्र आएगा जो आपके स्कूल में आएगा, समझिए। उसके माध्यम से मैं ना आपको 16 से लेकर 18 तारीख से लेकर मैं 19 तारीख को पहले पहले मैं क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा ओरिजिनल प्रश्न प्रश्न पत्र, ठीक है। और सेकेंड टर्म का एग्जाम का बात कर रहा हूँ, चाहे वो 9th के छात्र हो या 10th के छात्र हो या ट्वेल्थ के छात्र हो, इलेवन के छात्र हो, ठीक है। यहाँ पर अगला प्रश्न आ रहा है कि सर प्रश्न पत्र कैसा आएगा, अपलोड कब कीजिएगा। तो मैं बता दिए कि अपलोड मैं 16 से लेकर 19 तक करूंगा। और आपका जो प्रश्न पत्र है वो हाफ ईयरली एग्जाम यानी कि 16 हाफ ईयर एग्जाम जो है ना 20 से होने वाला है, समझिए। तो जिसमें है ना question paper 16 से लेकर 19 तक 18 तक आएगा, जिसमें हम 18 से लेकर 19 तक के और 16 तक के, 16 से लेकर और 19 तक के बीच में मैं क्वेश्चन अपलोड कर दूंगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे बता दूं कि जो है ना ये प्रश्न पत्र अपलोड कर दूंगा, लेकिन syllabus क्या होगा भाई, इसका प्रश्न पत्र पूछा कैसे जाएगा, तो वो सारा का सारा मैं बताऊंगा। यहाँ देखिए अगला प्रश्न पूछा रहा है कि सर एग्जाम कब से, तो मैं बताया ना कि एग्जाम जो है ना आपको वो कब से है, तो वो आपको 20 तारीख से एग्जाम, ठीक है। वो आपका एग्जाम कितना तारीख से, तो 20 तारीख से एग्जाम, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं, समझिए। एक एक करके डाउट समझते जाइए, ठीक है। यहाँ अगला प्रश्न आ रहा है, समझिए, यहाँ देखिए अगला प्रश्न आ रहा है, यहाँ देखिए यहाँ कहता है कि routine क्या है। देखिए काफ़ी छात्र ऐसे हैं जिनको routine अभी पता नहीं, तो routine भी दिखा दूंगा, वीडियो को शुरू से अंत तक देखे रहिए, ठीक है। तो देखिए routine वही है जो 20 सितंबर से एग्जाम होने वाला है, वही routine टाइम टेबल फॉलो किया गया है, जो कि औफीशियल नोटिस जारी करके बिहार बोर्ड ने बताया। syllabus क्या होगा, तो देखिए syllabus क्या होगा मैं बताऊं कि syllabus जो है ना आपका वही होगा जो आप जो है ना आधा जो है ना मान लीजिए ना किसी SUBJECT में ए, किसी SUBJECT में 10 चैप्टर है, ठीक है, तो 10 चैप्टर में से आपको 5 चैप्टर का प्रश्न पत्र पूछा जाएगा। और सेमटम एग्जाम में 10 का 10 प्रश्न चैप्टर पूछा जाएगा जो आपके सेंटर एग्जाम होने वाला है, समझिए अक्टूबर नवंबर में, उनका जो है ना वो दस, दस यानी कि दस चैप्टर है तो दस का दस ही चैप्टर पूछा जाएगा आपके एग्जाम में, इसलिए आपको है ना संपूर्ण तैयारी कर लेना, ठीक है। अगला है कि आप एग्जाम में कितना क्वेश्चन पूछा जाएगा, तो देखिए बिहार बोर्ड जो है ना हमेशा पहले ही चेतावनी करके बता दिया जाता है और नोटिस देके बता दिया जाता है कि देखिए आपके एग्जाम में जो है ना इस बार साठ प्रश्न पूछा जाएंगे, पूछे जाएंगे, जिनमें से आपको पचास प्रश्न के जवाब देने हैं, वो कभी वो छात्र चाहे क्लास 9th का हो या टेंथ का हो, ठीक है, दोनों के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, क्लास 9th का हो या टेंथ का हो, ठीक है। और ट्वेल्थ के छात्र वैसे हैं जो इलेवेंथ ट्वेल्थ के छात्र हैं, वो अगर मैं बता दूं उनका कैसे पूछा है, देखिए आपको चालीस प्रश्न पूछा है जिसमें से आपको पैंतीस प्रश्न का जवाब देना अनिवार्य होगा, ठीक है, मैं ये बता रहा हूँ, ठीक है। और साइंस की मैं बता दूँ टेंथ के जो छात्र है वो साइंस में एग्जाम दे रहे हैं, समझिए, तो साइंस का कितना क्वेश्चन, देखिए चालीस प्रश्न अड़तालीस प्रश्न पूछा जाएगा, इनमें से चालीस प्रश्न का जवाब देना है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। अड़तालीस प्रश्न पूछा जाएगा जिसमें 9th और टेंथ के छात्र हैं, जिनमें से आपको है ना चालीस प्रश्न का जवाब देना पड़ेगा, ठीक है। तो समझ में आया। चलिए आगे प्रश्न आ रहा है कि क्वेश्चन अपलोड कब होगा, तो मैंने बताया कि अपलोड होगा कि नहीं होगा, तो देखिए क्वेश्चन तो अपलोड होगा, हंड्रेड परसेंट अपलोड होगा, अपलोड होगा। और टेलीग्राम से हमारा जुड़ जाएगा, Telegram point of study, point of study S T M ये डाल देना है, ठीक है, S T M point of study S T M जैसे सर्च कीजिएगा हमारा लोगो आएगा, समझिए हरा कलर का लोगो है जिसमें है ना पी एस लिखा रहेगा, ठीक है। तो इस तरह का है ना आपको उसमें ज्वाइन नीचे उस पर क्लिक कीजिएगा ज्वाइन हो जाएगा, जिससे आपको मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करा सकूँ, ठीक है। अब यहाँ पर अगला प्रश्न आ रहा है कि Original Paper कब अपलोड होगा, तो देखिए Original Paper जो है ना काफ़ी रिस्क होता है। आप जानते हैं कि है ना अगर मैं पहले अपलोड कर दूंगा समझिए तो इसमें है ना काफ़ी ज़्यादा है ना मुझे दिक्कतों का सामना करना पड़ सकता है, चैनल है ना है, हाइड हो सकता है, चैनल को ना डिलीट कर दिया जा सकता है, तो हमको काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम हो सकता है। अब इस बात को समझिए, ठीक है। तो देखिए Original Paper जो है ना अपलोड होगा, उससे पहले आपको नोटिस दे दिया जाएगा, लेकिन कब दिया जाएगा, आप टेलीग्राम में जब जुड़िएगा तब टेलीग्राम में जुड़ जाए। अगर मान लीजिए जो छात्र जियो का मोबाइल छोटा छोटा मोबाइल चलाते हैं तो उनके लिए जो है ना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया, Whatsapp Group लिंक, ठीक है, उस ग्रुप, उस Whatsapp Group में जुड़ जाइए। आप कहीं भी जुड़ने जुड़िए नहीं, Whatsapp Group में जुड़ जाइए। जो है ना जिनको टेलीग्राम नहीं चलाना था वही छात्र जुड़ेंगे, बाकी बात दूसरे छात्र नहीं जुड़ेंगे। अगर दूसरे छात्र जुड़ेंगे तो उसको मैं रिमूव कर दूंगा, वहाँ से उसको हटा दिया जाएगा, ठीक है। आप समझ में आए? तो question paper अपलोड होगा कब होगा, तो सोलह से लेकर उन्नीस तारीख के बीच में अपलोड कर दिया जाएगा। चलिए तो अगला प्रश्न अब आ रहा है कि सर कि 2023 में कितना क्वेश्चन पूछा क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो 2023 में आपको बता दूं कि जो है ना आपको 60 क्लास 10th और 9th में 60 प्रश्न पूछा है, जिसमें से 50 का जवाब देना है। और साइंस में बता दूं तो साइंस में और सोशल साइंस में 48 प्रश्न पूछा जाएगा, जिनमें से आपको है ना 40 का जवाब देना है, ठीक है। तो समझ में आया? चलिए ये सब ये है ना काफ़ी ज़्यादा छात्र का कमेंट आ रहा था। अब मैं आपको बता दूं कि routine क्या है, तो routine मैं आपको दिखाता हूं। चलिए एक एक करके समझते रहिए routine. तो देखिए यहाँ पर routine जारी किया है, यही ये हमारा औफीशियल नोटिस है, समझिए। ये जो है ना बिहार बोर्ड के द्वारा जो है ना जारी किया गया था। इनका जो है ना संपूर्ण वीडियो मैं एक एक करके मैं है ना पूरा का पूरा डिटेल्स में बताया हूँ। उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा होगा द्वितीय सावधिक परीक्षा क्लास 9th and 10th, link दिया होगा, नीचे लिंक पर क्लिक कीजिएगा, उस वीडियो को संपूर्ण जानकारी उस वीडियो में बताया गया है, उन सभी को है ना आप जान लीजिए। और यहाँ पर देखिए ये जो है ना एग्जाम होगा वो 9 बजे से स्टार्ट होगा और 12 बजे तक चलेगा प्रथम पाली में, और द्वितीय पाली में जो है ना 1 बजे से स्टार्ट होगा जबकि 10 बजे तक चलेगा। ये जान गए। चलिए अगला प्रश्न है, यहाँ पर देखिए कब से एग्जाम होगा, तो 20 तारीख से यहाँ पर देख रहे हैं routine में दिया है 20/9/2022 मंगलवार से स्टार्ट होगा। और ऐच्छिक विषय जो है ना सबसे पहले प्रथम पाली में कक्षा 10 के लिए ऐच्छिक विषय है, जबकि है ना द्वितीय पाली में है ना कक्षा 9 के लिए कोई विषय नहीं है, उसका 20 तारीख से उसका एग्जाम नहीं होगा। यहाँ पर अगला प्रश्न यहाँ देखिए, अगला यहाँ पर बता रहा है, यहाँ पर सब ये सब कुछ समझ सकते हैं। यहाँ पर देखिए 21 तारीख को बुधवार है, समझे, और प्रथम पाली में जो है ना अंग्रेजी की परीक्षा है, जबकि द्वितीय पाली में अंग्रेजी के ही नीचे दिया हुआ परीक्षा है, समझे, आप देख सकते हैं, समझे। प्रथम पाली में जो है ना कक्षा 10 के विद्यार्थियों के लिए, जबकि द्वितीय पाली में कक्षा 9 के विद्यार्थियों के लिए, समझ सकते हैं। तो सारा का सारा यहाँ पर routine दिया हुआ है, इस routine को है ना आप देख सकते हैं, एक एक करके फॉलो कर लीजिए, ठीक है। अगर स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए, अगर नहीं स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं तो हमारा टेलीग्राम है, जुड़ जाइए, जिससे मैं आपको है ना ये पूरा का पूरा भेज दूँ। और पहले मैं भेज चुका हूँ, समझिए, इसको आप है ना समझ सकते हैं। अगर संपूर्ण जानकारी चाहिए, समझिए कि क्या क्या करना पड़ेगा, किन किन बातों का समाधानी बरतना है, एग्जाम में क्या क्या करना है, क्या क्या नहीं करना है, तो उसका लिंक जो है ना वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उससे आप जुड़ जाइए, समझिए, उस पर आप क्लिक करके आप देख सकते हैं। और हमारे Telegram point of study S T में जुड़ जाइए, और Whatsapp Group जो है ना, Whatsapp Group में आप में ना जुड़ जाना है, समझिए, Whatsapp Group में आपको जुड़ जाना है, जिससे ना आपको मैं क्वेश्चन प्रोवाइड करा सकूँगा। वही छात्र जुड़ेंगे जो है ना जो छोटा मोबाइल चलाते हैं, जिनको टेलीग्राम चलाने नहीं आता है, बाकी बात छात्र नहीं जुड़ेंगे, ठीक है। तो समझ में आया कि आपको है ना question paper कब अपलोड होगा, syllabus क्या होगा, कितना प्रश्न पूछा जाएगा, कितना चैप्टर से प्रश्न पूछा जाएगा और कब ये एग्जाम होगा, समझिए सारा का सारा मैं डाउट क्लियर कर दिया हूँ।
और मैं बता दूं कि जो अभी मैं मॉडल पेपर अपलोड कर रहा हूं उससे आप है ना तैयारी एकदम जोरों शोरों से कीजिए, क्योंकि मैं बता दूं कि आपको बोर्ड एग्जाम में वही प्रश्न आएगा जो मैं मॉडल पेपर में बता रहा हूं। और प्लस में जो आपको सेकेंड टर्मिनल एग्जाम, जिसको द्वितीय सावधिक परीक्षा या हाफ ईयरली एग्जाम जो बोलते हैं, उनका जो है ना वही प्रश्न आएगा जो मैं आपको मॉडल पेपर में बता रहा हूँ, उनको भी वही प्रश्न आएगा। तो आप मैंने मॉडल पेपर को एकदम बारीकी से देखिए, एक एक करके पॉइंट्स समझिए और क्वेश्चन याद करते चलिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए आप सभी का एक बार फिर से धन्यवाद।